अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है सब लोग ठीक ठाक होंगे, खैर खैरियत से होंगे। आप लोगों को आज मैं जो है आपका एक सब्जेक्ट है केमिस्ट्री का 10th क्लास का, उसके इम्पॉर्टेंट Short Question शेयर करूंगी ताकि आप लोग अपनी तैयारी को वक्त से पहले, बल्कि वक्त तो हो चुका है, पहले तो नहीं है, चार महीने का टाइम था आपके पास, एटलीस्ट आपको basic first first second second chapter तो आने ही चाहिए। तो आपको मैं आज केमिस्ट्री के फर्स्ट चैप्टर के, आपके जो 10th क्लास की बुक है उसके Short Question शेयर करूंगी ताकि आप लोग उनकी प्रिपरेशन साथ साथ करते रहें। जब आप स्कूल्स में जाएं तो आप लोग बिल्कुल ब्लैंक ना जाएं, आपको पहले से ही सब कुछ आता हो। तो मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ Short Questions, तो आप लोग अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं। फुल Short Question शेयर करूँगी, बहुत ही लाइटर मोड पे करूँगी, कोई हैवी, कोई मुश्किल, कोई एकदम से बर्डन डालने वाली मैं बात नहीं करूँगी। बिल्कुल छोटे छोटे क्वेश्चंस हैं, अगर आप लोगों को आते हैं तो वेल एंड गुड है, नीचे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। या आप लोगों के बोर्ड के एग्जाम्स में, इवन आपके first term, second term, send ups, mock test session, pre boards, तमाम तर एग्जाम्स में आपके बहुत काम आने वाले हैं। तो स्क्रीन पे देखिएगा, चैप्टर नंबर वन से स्टार्ट करते हैं। तो आपका बेसिकली केमिस्ट्री का जो चैप्टर है वो चैप्टर नंबर नाइन से स्टार्ट है, ठीक है। केमिस्ट्री की फर्स्ट चैप्टर जो है वो चैप्टर नंबर नाइन है, उसके इंपॉर्टेंट Short Question पहले देखते हैं और बताती हूँ कि कौन कौन से हैं। जैसे कि नंबर वन पे आप लोग देख सकते हैं, if reaction quotient QC of a reaction is more than KC, what will be the direction of the reaction? Next है what are monosaccharides और give one example of it. उसके बाद है write the equilibrium constant expression for the reaction. आगे रिएक्शन दिया हुआ है, आप लोग देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पे। नंबर फोर पे है how dynamic equilibrium is established. Next है write down the equilibrium constant expression for the following reactions. Reactions आप लोगों को दिए गए हैं, आप लोग नीचे देख सकते हैं। उसके बाद है write the uses और use of oxygen and nitrogen in the manufacture of chemicals, ठीक है। आप इसके यूज एक एक बता सकते हैं क्योंकि Short Question है, लॉन्ग में है, तो आप इसके यूजेस भी बता सकते हैं। Why is equilibrium state attainable from either way? उसके बाद है why are equilibrium state reaction does not stop? Differentiate between reversible and irreversible reaction. Very common and very important question, इसका आंसर तो मुझे लाजमी चाहिए नीचे। इसके बाद है how direction of a reaction can be predicted. इसके बाद है why at dynamic equilibrium state reaction does not stop, ठीक है। इसके बाद है कंप्लीट द इक्वेशन। ये देखें H two plus I two को आपने एक्सप्लेन करना है, आगे ये क्या बनती है आपने मुझे बताना है। उसके बाद है write two macroscopic characteristics of reverse reaction. I am repeating इसमें माइक्रोस्कोपिक नहीं मैक्रोस्कोपिक रिएक्शन पूछा गया तो आपने वही बताना है। उसके बाद वाई इज इक्विलिब्रियम स्टेट, ये तो ऑलरेडी हो गया, ये रिपीट हो गया एक क्वेश्चन। अच्छा, उसके बाद नेक्स्ट है Define the following terms, जो कि आपकी डेफिनेशंस आ सकती हैं जो इंपॉर्टेंट है इस चैप्टर में, वो है डायनामिक इक्विलिब्रियम स्टेट, इसकी डेफिनेशन आप लोगों ने बतानी है। केमिकल इक्विलिब्रियम स्टेट, इसकी डेफिनेशन आप लोगों ने बतानी है। रिवर्सिबल रिएक्शन की आप लोगों ने डेफिनेशन जो है वो बतानी है मुझे। इसके बाद आपको बता दूं इसमें इरिवर्सिबल रिएक्शन की डेफिनेशन भी आ सकती है और कुछ बैलेंसिंग इक्वेशंस वाले जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो भी आप लोग चेकआउट कर लीजिएगा। साथ ही साथ आपको एक्सप्लेन करती चलूँ कि जो आपके चैप्टर के एंड पे क्वेश्चन है वो आप लोगों ने मिस नहीं करने, वो हमेशा प्रिपेयर करने हैं। आपके 2024 में, अ, जो पेपर है वो एस एल ओ बेस ही आएगा और हम उसके अकॉर्डिंग ही अभी अपनी तैयारी स्टार्ट करेंगे ताकि हम लोग चैप्टर वाइज भी एस एल ओ बेस ही प्रिपरेशन कर लें ताकि हमें एंड पे कोई भी मुश्किल ना हो। तो अगर आपको वीडियो पसंद आए थम्स अप करना मत भूलिएगा। उसके साथ साथ आपको मैं ये भी बताती चलूँ कि, अ, 2024 में जो आपका रिजल्ट आएगा, माइट पॉसिबल रिजल्ट में चेंजेस आ जाएं, काफ़ी सारी चेंजेस और भी आएंगी, तो माइट पॉसिबल रिजल्ट आपका इस बार सी जी पी ए के अकॉर्डिंग आए। अ, 2023 में तो चलें जो आ गया सो आ गया, आने वाला है वो तो प्रिपेयर हो चुका है, मगर मैं नेक्स्ट 2024 के सेशन की बात करी, हो सकता है S L O बे, एस एल ओ बेस है तो सी जी पी ए के फॉर्मेट पे आप लोगों का, अ, जो रिजल्ट है वो काउंट किया जाए, 40% पासिंग मार्क्स चाहिए हो। इसलिए हमें चाहिए कि हम स्टार्ट से ही मेहनत करना शुरू कर दें एज़ कंपेयर टू हम एंड पे जाएं और एकदम से सारा बर्डन लें जो हमें आता है वो भी हम भूल जाएं। तो ये मिक्सअप नहीं करना, अभी से मेरे साथ रहिएगा, स्टार्ट कीजिएगा तैयारी और एंड तक इंशाल्लाह हम लोग ज़रूर चलेंगे। फ़िलहाल मुझे दें इजाज़त, अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफ़िज़।